नमस्कार दोस्तों, इस डिस्कशन में हम तेरह फरवरी दो हज़ार बाईस के Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को कवर करेंगे। पीडीएफ आप इसकी टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा और लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया गया है। तो चलो अब आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, फरवरी दो हज़ार बाईस में भारत ने पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है। तो अभी रिसेंटली फरवरी दो हज़ार बाईस में भारत और ऑस्ट्रेलिया इन दोनों ने टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए एक एम ओ you sign किया है। तो बी ऑप्शन जो है ऑस्ट्रेलिया इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब बात कर लेते हैं दूसरे ऑप्शनों की। स्वीडन, स्वीडन की जो कैपिटल है ये है स्टॉकहोम। स्टॉकहोम ये स्वीडन की कैपिटल है। इसकी करेंसी की बात करें तो Swedish krona, K R O N A, ये इसकी करेंसी है। फिनलैंड की बात करें, फिनलैंड की जो कैपिटल है ये है हेलसिंकी और फिनलैंड की जो कैपिटल है ये है यूरो। फिनलैंड को झीलों का देश भी कहा जाता है। पीरू की बात करें, पीरू की कैपिटल है लीमा और इसकी जो करेंसी है ये है सोल। सोल पीरू की करेंसी है। अब बात ऑस्ट्रेलिया की हुई है तो इसकी लोकेशन देखिए आप, ये है ऑस्ट्रेलिया। इसकी कैपिटल की बात करें, कैनबेरा इसकी कैपिटल है। ऑस्ट्रेलियन डॉलर ये करेंसी है और स्कॉट मॉरिसन ये राष्ट्रपति हैं ऑस्ट्रेलिया के। यहाँ पर एक ग्रासलैंड है जिसका नाम एग्जाम में पूछा जाता है। इस ग्रासलैंड का नाम है डाउन्स। ये आपसे काफ़ी बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका है, तो ये आप याद रखिएगा, ये ऑस्ट्रेलिया में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो हज़ार बाईस में राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस कब मनाया गया, यानी नेशनल प्रोडक्टिविटी डे ये कब मनाया गया? तो ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है बारह फरवरी को। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है बारह फरवरी। इसकी थीम आप याद रखिएगा, थीम है सेल्फ रिलायंस थ्रू प्रोडक्टिविटी। फिर से बोलता हूँ, सेल्फ रिलायंस थ्रू प्रोडक्टिविटी, ये इसकी थीम है दो हज़ार बाईस की। बात करते हैं दूसरे ऑप्शनों की। दो फरवरी, दो फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे ये मनाया गया। चार फरवरी को वर्ल्ड कैंसर डे ये मनाया गया। दस फरवरी को वर्ल्ड पल्सेस डे ये मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है, बारह फरवरी। विश्व रेडियो दिवस दो हज़ार बाईस की थीम क्या है? सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए वर्ल्ड रेडियो डे ये मनाया कब जाता है? ये मनाया जाता है तेरह फरवरी को।
अब इसकी थीम क्या है? इसकी थीम है radio and trust. D option जो है ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है, रेडियो एंड ट्रस्ट, ये इसकी थीम है दो हज़ार बाईस की। फोर्थ क्वेश्चन, हाल ही में पैंतीसवां अफ्रीका संघ शिखर सम्मेलन का सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ये कहाँ पर किया गया? ये किया गया अदीस अबाबा में, और ये कहाँ पर है? इथियोपिया में। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। बात कर लेते हैं दूसरे ऑप्शनों की। माली की बात करते हैं। माली की जो कैपिटल है ये है बमाको। बमाको माली की कैपिटल है। केन्या की जो कैपिटल है ये है नाइरोबी। इसकी अगर हम करेंसी की उस ये नाइरोबी में क्या है? U N E P, United Nation Environment Programme, इसका हेडक्वार्टर भी है। सूडान की बात करें तो Khartoum, K H A R T O U M, ये क्या है? ये इसकी राजधानी है। अब बात यहाँ पे अदीस अबाबा की हुई है। पहले आप ये देखिए, देखो ये है इथियोपिया का मैप और ये इसकी कैपिटल है अदीस अबाबा। इथियोपियन बिर ये करेंसी है। अबी अहमद ये प्रधानमंत्री हैं इथियोपिया के, इसकी कैपिटल है अदीस अबाबा। ये फैक्ट आप याद रखिएगा। अब एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या? Horn of Africa. Horn of Africa में चार देश कौन कौन से आते हैं? देखो सबसे पहले तो आप इसमें ये जान लीजिए, इसमें चार देश आते हैं। चार देश कौन कौन से आते हैं? एक देश आता है जिबूती, दूसरे नंबर पर आता है इरिटेरिया, तीसरे पे आता है इथियोपिया और चौथे पे आता है सोमालिया। तो ये चारों देश आप याद रखिएगा, इरिटेरिया, जिबूती, इथियोपिया और सोमालिया। ये चारों देश हॉर्न ऑफ अफ्रीका का हिस्सा है। ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। फिफ्थ क्वेश्चन, दो हज़ार बाईस में किस तारीख को तिलका मांझी की जयंती मनाई गई, यानी बर्थ एनिवर्सरी? तो ये कब मनाई गई? ग्यारह फरवरी को। सी ऑप्शन जो है ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है, ग्यारह फरवरी। छठा question, P H S Damiba को किस देश का राष्ट्रपति घोषित किया गया है? तो बर्किना फासो, यानी बी ऑप्शन जो है ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब बात कर लेते हैं दूसरे ऑप्शनों की। रशिया, रशिया की जो कैपिटल है ये है मॉस्को। इसकी अगर हम करेंसी की बात करें, रशियन रूबल, ये इसकी करेंसी है। फ्रांस की बात करते हैं, फ्रांस की जो कैपिटल है ये है पेरिस। इसकी करेंसी क्या है? इसकी करेंसी है यूरो। स्पेन की अगर हम कैपिटल की बात करें, स्पेन की कैपिटल है मैड्रिड और इसकी जो करेंसी है ये है यूरो। अब हुई है बात यहाँ पे बर्किना फासो की, तो इसकी लोकेशन देखिए आप, देखो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में है बर्किना फासो। ये इसकी क्या है? करेंसी है। पहले कैपिटल देखिए आप, कैपिटल क्या है?
ओआगाडोगू। देखो नाम थोड़ा डिफिकल्ट है लेकिन एक बार आप नज़र मार लीजिए। और इसकी करेंसी क्या है? West African C F A franc, ये इसकी करेंसी है। कैपिटल देखो नाम तो डिफिकल्ट है लेकिन एक बार नज़र में हो तो आप इसको इजीली एग्जाम में सॉल्व कर पाएंगे। सातवां क्वेश्चन, अटल बिहारी वाजपेयी नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये पुस्तक लिखी गई है सागरिका घोष के द्वारा। ए ऑप्शन जो है ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, इस स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऋषभ पंत का संबंध किस खेल से है? तो इनका जो संबंध है ये है क्रिकेट से। इनका नाम भी अभी न्यूज़ में है तो इनका संबंध है क्रिकेट से। नाइन्थ क्वेश्चन, वर्ष दो हज़ार बाईस में पैंतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेला का थीम देश कौन सा है? तो ये है बांग्लादेश। सी ऑप्शन जो है ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है, बांग्लादेश। अब बात कर लेते हैं दूसरे ऑप्शनों की। इराक, इराक की जो कैपिटल है ये क्या है? बगदाद। ओमान की जो कैपिटल है ये है मस्कट। पाकिस्तान की जो कैपिटल है ये है इस्लामाबाद। अब बात यहाँ पे बांग्लादेश की हुई है तो इसकी लोकेशन देखिए आप। देखो ये है बांग्लादेश, इसकी कैपिटल क्या है? ढाका। यही इसकी लार्जेस्ट सिटी है। बांग्लादेशी टका करेंसी है। अब्दुल हमीद राष्ट्रपति हैं, शेख हसीना प्रधानमंत्री हैं। टोटल भारत के पांच राज्यों की सीमा बांग्लादेश के साथ लगती है। पांच राज्य कौन कौन से हैं? पश्चिम बंगाल, आसाम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। तो ये पांच राज्य है। डाटा भी आप याद रखिएगा और नाम भी आप याद रखिएगा। टाटा सन्स के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये कौन बने हैं? एन चंद्रशेखरन, यानी सी ऑप्शन जो है ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है, एन चंद्रशेखरन। ये हमारे कल के क्वेश्चन है जो आपसे पूछे गए थे। अनीबाल टोरेस किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो इनका आंसर आपको देखो, आंसर यहाँ पे दिए गए हैं पेरू। दो हज़ार बाईस में विश्व दलहन दिवस कब मनाया गया, यानी वर्ल्ड पल्सेस डे, तो ये कब मनाया गया? दस फरवरी को। थर्ड क्वेश्चन, कंचोत पर्व किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में मनाया गया? तो ये कहाँ पर मनाया गया? जम्मू कश्मीर में। भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन संयंत्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? मध्य प्रदेश में। हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे कहाँ पर खोला गया? गुलमर्ग में। किस राज्य ने स्वच्छ ऊर्जा तकनीक विकसित करने के लिए सोशल अल्फा के साथ समझौता किया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है केरला। ये हमारे आज के क्वेश्चन हैं जिनका आंसर आपको comment बॉक्स में बताना है। लोकतंत्र सूचकांक दो हज़ार इक्कीस में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? हाल ही में यू एन ई पी ने मांझी वसुंधरा अभियान का समर्थन करने के लिए किस राज्य के साथ समझौता किया? मुनीश्वरनाथ भंडारी किस उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बने? दो हज़ार बाईस में किस तारीख को पंडित दीनदयाल उपाध्याय की पुण्यतिथि मनाई गई? नौ फरवरी दो हज़ार बाईस को जारी किए गए दो हज़ार इक्कीस ट्रैफिक इंडेक्स के अनुसार भारत का सबसे भीड़भाड़ वाला शहर कौन सा है? हाल ही में फाइजर इंडिया का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो इन छह क्वेश्चनों का आंसर आपको comment बॉक्स में बताना है। फिलहाल इस डिस्कशन को यहीं पर रोकते हैं। Thank you.